Hello and welcome to TheGeoecologist GS. मैं हूं डॉक्टर कृष्णानंद और class 11th का practical geography का जो पोर्शन है वह आज हम लोग शुरू कर रहे हैं इस वीडियो में। तो आज इस पहले वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं basic introduction to maps, cartography और कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स जो कि ग्लॉसरी में भी दिया हुआ है NCERT में, उसको हम लोग रिवाइज करने वाले हैं। और अगर आप पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं, आपने इससे पहले के वीडियोस नहीं देखी, तो आप देख सकते हैं हमारे प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके हमने अभी तक जो भी NCERT geography cover किया है और, और भी जो वीडियोस आपको देखने को मिल जाएंगे। तो इस चैनल पे हमारा इनिशिएटिव ये है कि हम जनरल स्टडीज से रिलेटेड सारे टॉपिक्स ग्रेजुअली करेंगे। हमने geography NCERT से शुरू किया है, लेकिन आगे हम history, international relations, internal security, ये सारे पेपर्स धीरे-धीरे लेके आने वाले हैं। बट पहले हम NCERT सीरीज को खत्म करेंगे। तो आइए लर्न करते हैं ये बेसिक introduction to maps, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और प्लीज ये वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा लोगों में शेयर जरूर करिए। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, ये है हमारा class 11th का practical geography, जिसका चैप्टर नंबर 1 है introduction to maps. और इस practical geography का नाम जो है यहाँ पे आप देखेंगे practical work in geography भी दिया गया है। तो practical geography बोलिए या practical work in geography, तो उसका ये पहला चैप्टर हम लोग रिवाइज करने वाले हैं। अब इस बेसिक introduction to maps में सबसे पहले समझने वाली बात क्या है, तो सबसे पहले समझना है representation of earth on a two dimensional space. क्यों? क्योंकि मैप जो है वो एक थ्री डी का टू डी है। मतलब आप जब देखते हैं किसी भी चीज को अपने आसपास, तो जब उसी चीज को हम मैप पे रिप्रेजेंट करते हैं तो उसके डायमेंशंस बदल जाते हैं। यानी एक फ्लैट पीस ऑफ पेपर पे हम एक थ्री डी चीज को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो बेसिकली एक टूल है मैप। क्या है? Tool for representing the real spaces, right. अब रिप्रेजेंटेशन में क्या खास बात है और क्या-क्या बातों का ध्यान रखना है, वही इस चैप्टर में हम लोग रिवाइज करेंगे, पढ़ेंगे। तो सबसे पहले देखिए कि अर्थ का शेप कैसा है, जियोइड शेप है, यानी थ्री डायमेंशनल शेप है। और मैप पे हम उसको क्या करते हैं, सिंप्लीफाई करते हैं अंडरस्टैंडिंग को बेटर करने के लिए, क्योंकि रियल वर्ल्ड कॉम्प्लेक्स है, इजंट it. इतनी कॉम्प्लेक्सिटीज को आप अगर समझने जाएंगे तो मैप पे नहीं रिप्रेजेंट कर पाएंगे, तो उसको थोड़ा सिंपलिस्टिक वे में करते हैं ताकि आप बेसिक्स को समझ पाएं अच्छे से। तो इसीलिए ये टू डायमेंशनल रिप्रेजेंटेशन आप देखेंगे यहाँ दिया गया है कि थ्री डायमेंशनल अर्थ को टू डी पे रिप्रेजेंट करेंगे और कुछ चीजों को यूज करेंगे। यानी उसमें एक चीज है सिस्टम ऑफ प्रोजेक्शंस, जिसको हम बोलते हैं मैप प्रोजेक्शन, जो कि आने वाले चैप्टर्स में हम पढ़ेंगे। और दूसरी चीज है स्केल। तो आप देखेंगे दो चीजें ऐसी हैं, एक है स्केल और एक है प्रोजेक्शन। ये दो ऐसी चीजें हैं जिसको इस्तेमाल करके आप क्या करते हैं, थ्री डायमेंशनल को टू डायमेंशनल में कन्वर्ट करते हैं। और स्केल्स और प्रोजेक्शंस को हम डिटेल में एनीवे आने वाले चैप्टर्स में पढ़ेंगे, तो ज्यादा डिटेल में यहाँ नहीं बात करते। यहाँ देखते हैं कि बेसिक्स में क्या बताया गया है। फिर आइए देखते हैं कि कहा गया है कि आप कोई भी चीज को रिप्रेजेंट कर सकते हैं मैप के ऊपर, जो कि रियल स्पेस में आप देखते हैं, समझते हैं, एक्सपीरियंस करते हैं।
तो बेसिकली क्या करना है, आपको यूज करना है सिंबल्स, कलर्स, शेड्स और एक पर्टिकुलर वे ऑफ रिप्रेजेंटेशन, जो कि आप देखेंगे कि generalised representation of total whole होता है या कोई एक पार्ट का रिप्रेजेंटेशन होता है। यहाँ पे आप देखिए दिल्ली का मैप दिया गया है, तो इस तरफ मैप ऑफ दिल्ली है, इस तरफ स्केचेस है। तो अब दो वर्ड यहीं आ जाता है, स्केच क्या होता है और मैप क्या होता है, दोनों में फर्क देखिए आप। तो आपको दिखेगा कि स्केच जो है वो फ्री हैंड ड्रॉन है, इसमें आप मेजरमेंट्स नहीं ले सकते, क्वांटिफाई नहीं कर सकते, यहां से यहां कितना किलोमीटर होगा, ये रोड कितनी चौड़ी होगी, बट ये टू द स्केल बना हुआ है, यानी इसमें रिप्रेजेंटेशन जो है वो यहां दिया गया है कि कितना किलोमीटर को कितने यूनिट्स में रिप्रेजेंट किया गया है यहाँ पे। यही फर्क होता है स्केच में और मैप में। तो इसको यहाँ पे दिया गया है और यहाँ ग्लॉसरी में आपको बहुत सारे वर्ड्स दिए गए हैं, तो एक एक करके थोड़ा वर्ड्स को देख लेते हैं क्योंकि ये बेसिक introduction है। तो कैडेस्ट्रल मैप एक शब्द होता है। अब कैडेस्टर जो है वो लैटिन वर्ड से आता है, फ्रेंच में आया। कैडेस्टर का मतलब होता है पीस ऑफ लैंड। तो कैडेस्ट्रल मैप बेसिकली क्या है, एक लार्ज स्केल मैप है। अब यहीं पे मैं क्लैरिफाई कर दूं, जबकि स्केल पढ़ेंगे वहां फिर से करेंगे, कि जब भी आप सुनिए लार्ज स्केल मैप, यानी जो रिप्रेजेंटेशन होगा वो बहुत बड़ा फ्रैक्शन होगा। फ्रैक्शन बड़ा होगा यानी एक को अगर आप 500 पार्ट्स में डिवाइड करें और एक को अगर आप 50,000 पार्ट्स में डिवाइड करें, कौन सा फ्रैक्शन बड़ा है? ऑब्वियसली ये फ्रैक्शन बड़ा है। तो जो फ्रैक्शन बड़ा है वो ज्यादा डिटेल देगा आप, इसीलिए इसको कैडेस्ट्रल मैप कहते हैं। तो कैडेस्ट्रल मैप जो है वो आपकी प्रॉपर्टीज वाली जो होती है, अगर आप कभी अपने गांव जाएंगे या आप गए होंगे, पटवारी के पास जो मैप होता है वो कैडेस्ट्रल मैप होता है। इसको हमारे यहाँ पे खाता खसरा भी बोलते हैं, जो उसका नंबर होता है उसमें दिया होता है और आप उसके हिसाब से अपने प्लॉट्स को आइडेंटिफाई कर पाते हैं। तो उतनी डिटेल होती है इसमें लार्ज स्केल मैप में। फिर कुछ बात है कार्डिनल पॉइंट्स। अब कार्डिनल डायरेक्शंस आप समझते हैं, तो आप नॉर्मली नॉर्थ को ऊपर रखते हैं मैप में, ईस्ट वेस्ट साउथ, ये कार्डिनल पॉइंट्स है, कार्डिनल डायरेक्शंस है। फिर cartography जो है वो क्या है, एक art science and technology of map making, इसको cartography कहते हैं, राइट। जनरलाइजेशन ऑफ मैप मतलब आप जो भी मैप को देखते हैं, फीचर्स को देखते हैं, उन पे आप बेसिक जनरलाइजेशन करके जो अप्रोप्रिएट स्केल और पर्पस से मैप बनाते हैं विजुअल फॉर्म में, उसको जनरल पर्पस मैप्स कहते हैं। और बहुत स्पेसिफिक पर्पस मैप्स भी होते हैं, वो हम आगे देखेंगे। फिर आता है शब्द जियोइड। अब जियोइड जो है एक कॉमन वर्ड यूज किया जाता है अर्थ के शेप को रिप्रेजेंट करने के लिए, जो कि एक ऑबलेट स्फेरॉइड से लिया गया है। ऑबलेट स्फेरॉइड का मतलब यह है कि अर्थ जो है वो पोल्स पे फ्लैट है और सेंटर में बाहर निकला हुआ है, बल्ज्ड आउट है, राइट। ऐसे शेप को हम कहते हैं ऑबलेट स्फेरॉइड। अब क्योंकि जियोइड, स्फेरॉइड ये सब जो है ज्योमेट्रिकल फिगर्स और उससे डेरिवेटिव्स हैं, तो इसको हम आगे भी देखेंगे कि इसको क्यों ऐसा कहते हैं, क्योंकि अर्थ, रियल अर्थ अगर आप देखेंगे तो वो उबड़ खाबड़ है, तो उसमें हम एक एवरेज वैल्यू लेके इसको प्लॉट करते हैं और कहते हैं कि इसका शेप जो है वो अर्थ जैसा है, इसीलिए जियो वर्ड है, जियोइड है, राइट। अब आते हैं मैप। तो आपने देखा मैप जो है वो सेलेक्ट एक symbolised generalised representation of whole और पार्ट ऑफ अर्थ है at a reduced scale. And map series क्या है? एक पर्टिकुलर सीरीज ऑफ मैप जो सेम स्केल पे हो, सेम स्टाइल में हो और उसमें स्पेसिफिकेशन हो किसी कंट्री या रीजन का, उसको बोलते हैं मैप सीरीज। उसके अलावा मैप प्रोजेक्शन, स्केल और स्केच मैप। तो देखिए मैप प्रोजेक्शन क्या होता है? एक प्रोजेक्शन का मतलब आप देखेंगे कि लाइट कहीं से आप थ्रो करते हैं ऑब्जेक्ट पे और उसका शेडो कहीं कास्ट होता है। तो इसी तरीके से आप देखेंगे कि मैप जो है वो थ्री डायमेंशनल को टू डायमेंशनल में करना है। तो थ्री डायमेंशनल को टू डायमेंशनल में करने के लिए आप क्या करते हैं, उसको प्रोजेक्ट करते हैं एक प्लेन सरफेस पे। इसी प्रोसेस को प्रोजेक्शन कहते हैं। आपने घर में देखा होगा या स्कूल्स में या कहीं और देखा होगा, प्रोजेक्टर यूज करते हैं, उसमें स्लाइड होती है जिसको वो प्रोजेक्ट करता है बड़े में और वो आपको दिखाता है। ऐसे ही स्केल क्या है? स्केल है रेशियो, बेसिकली एक फ्रैक्शन है किस चीज के बीच, distance of two points on map and distance of two points on ground. अगर ए से बी का डिस्टेंस है मैप के ऊपर क्या है और सेम ए से बी का डिस्टेंस ग्राउंड के ऊपर क्या है, तो मैप अपॉन ग्राउंड ये जो होगा वो होगा स्केल ऑफ द मैप, कितने चीज को आपने, कितने भाग को आपने कितने में दिखाया है। और स्केच क्या होता है? ये एक फ्री हैंड ड्रॉन स्केच है किसी जगह का जहां पे आपको स्केल जो है वो नहीं मिलेगा, राइट। तो इन्हीं बातों का ध्यान आपको रखना है पूरे cartography को पढ़ते हुए। तो ये सारी बातें की गई हैं, यहाँ पे दिया भी गया है। अब बात करते हैं आगे एसेंशियल्स ऑफ मैप मेकिंग की। तो एसेंशियल्स ऑफ मैप मेकिंग में सबसे इंपॉर्टेंट क्या चीजें हैं इसको समझ लीजिए। तो scale, projection, generalisation, design and finally map construction and production. तो एक एक करके इसको समझिए कि ये जो कंपोनेंट्स हैं cartography के, ये जो one two three four five components of cartography हैं, ये कैसे इसको समझना है और ये क्या-क्या होता है। तो सबसे पहले स्केल, जो कि अलग चैप्टर भी है, बट यहाँ पे समझिए कि आपको रिड्यूस करना है रियल वर्ल्ड स्पेस को, राइट। आपको 10 किलोमीटर का एरिया अगर 1 सेंटीमीटर में दिखाना है मैप में, तो आपको क्या करना होगा, इसको स्केल डाउन करना होगा, राइट। तो आप देखिए इसको फर्स्ट डिसीजन क्या है कि आपको ये देखना है कि आप स्केल क्या रखने वाले हैं। 1 सेंटीमीटर मैप पे ग्राउंड का कितना किलोमीटर दिखाने वाला है, इसी चीज को हम लोग कहते हैं स्केलिंग। अब बात करते हैं प्रोजेक्शन की। तो आप देखेंगे प्रोजेक्शन से क्या होता है, simplification of the representation of three dimensional surface of the earth on a plane sheet of paper. तो आप देखेंगे अर्थ जो है वो कुछ उबड़ खाबड़ सा है, यानी ये अर्थ जो आपको पूरा राउंड ऐसे दिखता है ये नहीं है, यानी ये रियल है और ये प्रोजेक्टेड है।
तो यही फर्क जो होता है प्रोजेक्शन करता है, आपको रियलिटी को थोड़ा सा सिंप्लीफाई करने का काम करता है। तो इसीलिए क्या करते हैं हम, रेडिकल ट्रांसफॉर्मेशन करते हैं, और इसमें आप देखेंगे शेप्स को, एरियाज को, डिस्टेंसेस को कोशिश करते हैं प्रिजर्व करके रखने की, और इसी को हम जियोइड बोलते हैं। तो ये बहुत सारे तरीके के प्रोजेक्शंस होते हैं अलग-अलग पर्पस के हिसाब से, वो हम आगे देखेंगे। तो आप देखिए इसी दिल्ली को जो दिया गया है यहाँ पे अलग-अलग वेज में, तो अब ये वाला मैप आप देखिए, राइट, ये वाला आप देखिए, और अगला जो डिटेलिंग के साथ साथ है, तो आप देखेंगे क्या कि जैसे जैसे क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है आपको स्केल में, वैसे वैसे डिटेलिंग्स आप देख सकते हैं बढ़ रहा है। तो ये आप देखिए कि इसको जूम फैक्टर की तरह कंसिडर करिए, राइट। अब इससे ज्यादा जूम करेंगे तो आपको थोड़ा और आगे डिटेल दिख रहा है, फिर और जूम करेंगे तो आप देखिए ये जो कनॉट प्लेस है ये थोड़ा सा विजिबल होने लगा, और और जूम करेंगे तो और डिटेल दिखने लगा कनॉट प्लेस का। इसका क्या मतलब हुआ कि आपने स्केल को चेंज किया, स्मॉल स्केल से लार्ज स्केल की तरफ गए, मीटर्स को अब आप सेंटीमीटर में रिप्रेजेंट करने लगे, पहले आप किलोमीटर्स को सेंटीमीटर में रिप्रेजेंट कर रहे थे। तो इन्हीं बातों को ध्यान रखना है। फिर आता है जनरलाइजेशन की बात कि हर मैप का एक क्या होता है, ऑब्जेक्टिव होता है, एक पर्पस होता है। तो अगर पर्पस मेरा बहुत स्पेसिफिक है, जैसे आपको सिर्फ ट्रांसपोर्ट लाइंस दिखानी है तो आपका स्पेसिफिक हो गया, लेकिन आपको एक कॉमन आदमी के लिए कॉमन रिप्रेजेंटेशन देना है कि भाई बेसिक्स बताओ कि यहाँ पे और क्या-क्या चीजें हैं, तो उसको बोलते हैं जनरल पर्पस मैप, जिसमें रिलीफ, ड्रेनेज, वेजिटेशन, सेटलमेंट, ये सारी बातें आपको मिल जाएंगी, लेकिन कोई बात डिटेल में नहीं मिलेगी, ये समझने की जरूरत है। तो इसी को जनरल मैप्स कहते हैं। अब आता है मैप डिजाइन। तो मैप डिजाइन जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट हो गया कार्टोग्राफर के लिए, क्योंकि डिजाइनिंग में क्या यूज होगा, सिंबल्स यूज होंगे, साइज और फॉर्म की बात होगी, स्टाइलिंग ऑफ लेटरिंग की बात होगी, जो भी बातें लिखी जाती है वो कैसे लिखी गई हैं, किस तरीके से, कौन सा कलर और शेड किस चीज को रिप्रेजेंट करता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और इस पे बहुत सारी किताब है, एक किताब मुझे जो याद आ रही है प्रिंसिपल्स ऑफ मैप डिजाइन, आप देख सकते हैं अगर आपके लाइब्रेरी में हो तो आप उसको उठा के देख सकते हैं। और मैप कंस्ट्रक्शन और प्रोडक्शन जो है उसके बाद किया जाता है ताकि लोगों में डिस्ट्रीब्यूट किया जा सके, राइट। तो ये आखिरी टास्क होता है कार्टोग्राफिक प्रोसेस का, जिसमें मैप का कंस्ट्रक्शन, रिप्रोडक्शन और ये सारा काम आज की डेट में हम कंप्यूटराइज्ड वे में करते हैं। फोटो प्रिंटिंग के का दौर है अभी, पहले हाथ से बनाते थे, उसकी कॉपीज बनती थी, उस तरीके से होता था। तो अभी बहुत टेक्नोलॉजी बदल गया है, तो अब क्या है, डिजिटल cartography हो गया है उसका नाम, जो पहले मैनुअल cartography था। तो ये पूरा एक जर्नी है। अब थोड़ा यहाँ आते हैं हिस्ट्री ऑफ मैप मेकिंग को देखते हैं कि शुरुआत कैसे हुई। तो हिस्ट्री ऑफ मैप मेकिंग जो है वो उतना ही बड़ा और पुराना है जितना मैनकाइंड का खुद का हिस्ट्री है, राइट।
डेवलपमेंट प्रोसेस के साथ मैप्स भी बदले। तो आप देखेंगे सबसे पुराने जो मैप्स मिले हैं वो कहीं ना कहीं पुराने सिविलाइजेशंस में मिले हैं। तो आप इंडस वैली की बात करते हैं, मेसोपोटामिया सिविलाइजेशन की बात करते हैं, जहां पे क्ले टैबलेट, अब ध्यान रहे क्ले टैबलेट यानी कहाँ पे मिलने वाले, नदियों में, रिवर में जो आपको फाइनेस्ट सिल्ट होता है वो क्ले बनता है। और क्ले को अगर आप देखेंगे तो पॉटरी के लिए यूज किया जाता था। सेम क्ले को टैबलेट्स की तरह यूज किया गया जिसपे जगहों को भी रिप्रेजेंट किया गया। तो क्ले टैबलेट्स का इस्तेमाल आप देखेंगे 3000 बीसी, 2500 बीसी, मतलब आज से करीब 5000 6000 साल पहले से शुरुआत होती है। अब रोमन्स एंड ग्रीक्स ने इसमें महारत हासिल की और आप देखेंगे टॉलेमी, जिनका नाम आता है मैप ऑफ द वर्ल्ड बनाने के लिए बहुत फेमस हैं, और ग्रीक एंड अरब जोग्राफर्स ने मिडिल एजेस में फर्दर आप देखेंगे आते हुए और डेवलप किया, मॉडर्न cartography की तरफ लेके आए। तो थोड़ा सा यहाँ दिया गया है Ptolemy's map of the world. अब आप देखेंगे टॉलेमी जो है वो रोमन्स किंगडम की बात हम करते हैं उस समय पे, लगभग 2000 साल पहले की बात। तो उस समय जो नोन वर्ल्ड था उसको कैसे रिप्रेजेंट किया, तो आप देखिए आपको दिखेगा यहाँ पे कि गंगा रिवर को यहाँ तक रिप्रेजेंट किया गया है, इंडस को रिप्रेजेंट किया गया है, राइट। और आप देखिए इक्वेटर की बात भी की गई है यहाँ पे, है ना। तो आप देख सकते हैं, और कुछ यूरोप के प्लेसेस, मेडिटेरेनियन और इथियोपिया कहा गया अफ्रीका को। इतना ही नोन वर्ल्ड था, बाकी तो ये जब डिस्कवरी में हुआ तो इतना नोन वर्ल्ड कम से कम बताया गया। तो आप देखेंगे ज्यादातर जो यहाँ पे शासक हुए वो सब इधर जो लेटर ईस्ट की तरफ आए, चढ़ाई की, आक्रमण की, वो एक थॉट है कि ईस्ट में जो है सनशाइन होता है, सनराइज होता है, और ईस्ट में फार ऑफ लैंड्स है जहां पे ट्रेजर हो सकता है। तो सब ने ईस्ट की तरफ आना हुआ, इसलिए भी क्योंकि मैपिंग जो है वो एक परसेप्शन क्रिएट करता है दुनिया में। तो ये सारी बातें आप देखेंगे यहाँ दी गई है। अब बात करते हैं कि क्या इंडिया में कॉन्सेप्ट नहीं था मैप का, है। तो हमारे जो पौराणिक मैप्स हैं, पौराणिक थॉट्स हैं, वो अलग वेज में रिप्रेजेंट करती हैं, वो इस तरीके से रिप्रेजेंट नहीं करती। तो हमारा आप देखेंगे कि ये आपको इस तरीके से दिखेगा कि किस तरीके से लेयर आफ्टर लेयर इसको बनाया गया है। तो बहुत सारे लॉज और सिद्धांत जिसको बात करते हैं, आर्यभट्ट, वराहमिहिर, भास्कर, इन्होंने जो अलग-अलग द्वीपों की बात करते हैं हम, वो आज भी हम करते हैं। संस्कृत के मंत्रोच्चारण में आपको मिलेंगे जम्बू द्वीप एंड सेवरल अदर्स। तो आप देखिए जो हमारे पौराणिक रिप्रेजेंटेशन है वो कितने एक्यूरेट हैं, राइट। तो आप देख सकते हैं भारत खंड, राइट। यहाँ देखिए सलमली द्वीप है यहाँ पे, जो अभी मेडागास्कर और ईस्टर्न अफ्रीका है। पलस्क द्वीप आप देखिए जो ऑलमोस्ट नॉर्थ वेस्ट अफ्रीका की बात कर रहे हैं। क्रौंच द्वीप जो है वो यूरोप है। जम्बू द्वीप जो है ये पूरा पूरा एशिया की बात है। पुष्कर द्वीप अभी जो आप साइबेरिया और ईस्टर्न रशिया की बात कर रहे हैं। फिर सक द्वीप जो है वो पैसिफिक्स की बात है, राइट। तो आप देखिए ये सारे जो द्वीप हैं वो आपको यहाँ पे क्लियरली देखने को मिलते हैं, सेवन द्वीपर्स ऑफ द वर्ल्ड।
और एक जो पौराणिक कॉन्सेप्ट है वो ये है कि जो एक गर्भगृह का जो कॉन्सेप्ट होता है जैसे टेम्पल्स में, वैसे ही एक गर्भ की बात है, हिरण्य गर्भ कॉन्सेप्ट कहते हैं इसको। इसमें मेरू जो है वो एक सेंट्रल पिलर है, एक माउंट मेरू, और इसके नॉर्थ में और इसके साउथ में, इसके ईस्ट में, इसके वेस्ट में देखेंगे आप, लेकिन इसको आपको थ्री डायमेंशनल में अज्यूम करना चाहिए, जैसे एक बॉल होता है उसके सेंटर में है वो और बाकी चीजें प्रोजेक्टेड आउटवर्ड्स है। टू डायमेंशनल में लोगों को कई बार कंफ्यूजन हो जाता है, तो इस तरीके से मत समझिए आप, ये सेंटर है, पाइवट है of the world, known world. और इसमें यहाँ पे इलाव्रत आप देखेंगे, श्वेतवर्ष, हिरण्यक वर्ष, ऐरावत वर्ष, और फिर ये सराउंडेड है मिल्की ओशन से। अब ये सॉल्ट ओशन, मिल्क ओशन, ये जो कॉन्सेप्ट्स हैं ये पौराणिक कॉन्सेप्ट्स हैं, डिफरेंट डिफरेंट स्टोरीज हैं, different different incarnations of gods हैं, उनके हिसाब से बना हुआ है। और यहाँ आप देखिए, आपको दिखेगा जो जम्बू द्वीप है वो करीब करीब मेरू के पास वाला एरिया है। फिर हरिवर्ष, हिमवत वर्ष, भारतवर्ष, सॉल्ट ओशन। तो आप देखेंगे आपको एक आइडिया लगेगा कि ये इसी चीज से रिलेटेड है थोड़ा सा, अगर आप समझ पाए यहाँ पे तो। अब बात करते हैं कि अकबर के टाइम पे अगर आपने सुना हो टोडरमल बहुत फेमस हुए। तो मुगल्स ने क्या किया, उनको राज करना था पूरे इंडिया और इंडियन सब कॉन्टिनेंट पे, तो उन्होंने सबसे पहला काम किया सर्वेइंग करवाई। तो सबसे मॉडर्न सर्वेज अगर मिडिल एजेस में देखें तो लैंड सर्वे और मैप मेकिंग किसने कराया, टोडरमल ने। इन्होंने रेवेन्यू कलेक्शन के लिए करा इसको। और फिर देखेंगे शेरशाह सूरी ने रेवेन्यू मैप्स के लिए फर्दर किया। तो ये ध्यान रहे, ये यूनिवर्सिटी में cartography पढ़ाने के लिए नहीं किया इन्होंने, इन्होंने अपने फायदे के लिए किया। लेकिन आज हम, हमको क्या मिला इससे, एक आइडिया मिला कि इस तरीके से इवॉल्व हो गया टेक्निक। भले ही उन्होंने अपने फायदे के लिए किया, लेकिन geography को क्या मिला, मॉडर्न cartography मिलता गया इंडिया में खास करके। तो फर्दर आप देखेंगे जब तक सर्वे ऑफ इंडिया आया 1767 में ब्रिटिश ने एस्टैब्लिश किया। अगेन ब्रिटिश का भी पॉलिसी क्या था कि जितना आप जानोगे, जितना एक्सप्लोर करोगे, उतना बेटर रेवेन्यू मिलेगा आपको। तो सर्वे ऑफ इंडिया बनाया ही इसीलिए गया था। और बाय द टाइम आप देखेंगे कि मैप ऑफ हिंदुस्तान 1785 में सर्वे ऑफ इंडिया लेके आ जाते हैं और वहां पे सारी की सारी डिटेल मैप कर देते हैं। तो ये पूरा एक कहानी है वर्ल्ड की, इंडिया की, और डिटेल्स में पढ़ सकते हैं। एनसीईआरटी में इतना दिया गया है और ज्यादा जाने की जरूरत नहीं है एनसीईआरटी को अगर आप सिर्फ पढ़ें तो, बट अपने इंटरेस्ट के लिए आप और पढ़ सकते हैं डिफरेंट हिस्ट्री बुक्स में, डिफरेंट बुक्स में। तो टाइप्स ऑफ मैप्स की बात करते हैं। अगला यहाँ पे दिया गया है स्केल के ऊपर आप देखिए तो क्या दिया गया है, लार्ज स्केल मैप्स, राइट, जिसमें कैडेस्ट्रल मैप आता है, म-, बहुत सारी डिटेल होती है, और टोपोग्राफिकल मैप्स आता है, राइट। तो कैडेस्ट्रल मैप देखेंगे आप one is to three thousand, one is to four thousand इतने पे होता है, राइट। तो आप ये इसमें इतना लेवल ऑफ डिटेल होता है कि आपके घर की बाउंड्रीज भी आपको दिखती है आपके पड़ोसी के साथ। तो जब भी जमीन का कोई डिस्प्यूट होता है तो कैडेस्ट्रल मैप निकालने की बात करते हैं, जिसमें खाता खसरा नंबर दिया होता है, है ना। और टोपोग्राफिकल मैप क्या है, जहां पे टोपोग्राफी का रिप्रेजेंटेशन है, कहाँ पे ऊपर है, कहाँ पे नीचे है, पहाड़ है, खाई है, किस तरीके का टोपोग्राफी है। तो ये बातें आप देखेंगे करने के लिए One is to twenty five thousand का scale, one is to fifty thousand का, ये सब बहुत कॉमन टोपोग्राफिकल मैप के स्केल हैं। इसमें एग्रीकल्चरल लैंड, फॉरेस्ट, सेटलमेंट और ये सारे रिलीफ, ड्रेनेज ये आपको मिल जाएंगे। लेकिन ये सारे क्या है, डिटेल वाले हैं तो लार्ज स्केल है। अब थोड़ा कम डिटेल वाले पे आइए, एरिया बड़ा होगा, मतलब कवरेज जो होगा वो बहुत बड़ा होगा, लेकिन डिटेल्स कम होंगे, राइट। सो लेस डिटेल्स, जिसमें आप वॉल मैप, अपने अपने घर में अगर कोई वॉल मैप लगाया है, मोस्टली जब UPSC एस्पिरेंट्स तैयारी करते हैं तो बड़ा सा वॉल मैप लगाते हैं इंडिया का, वर्ल्ड का, तो वो वॉल मैप हो, एटलस के मैप्स हो, जो कि बहुत जनरल मैप्स होते हैं, बड़े एरियाज को रिप्रेजेंट करते हैं, डिटेल थोड़ी कम होती है उनमें, इनको हम बोलते हैं स्मॉल स्केल मैप्स। अब आते हैं functional maps, map based on function. तो इसमें आप देखिए फिजिकल मैप, नाम ही है फिजिकल, यानी सिर्फ फिजिकल प्रॉपर्टीज को दिखाएगा। तो फिजिकल प्रॉपर्टीज यानी geomorphology, relief, geology, soil, drainage, weather, climate, vegetation, ये सारे फिजिकल प्रॉपर्टीज वाले हैं। तो इसमें आप देखिए क्या क्या आता है, relief map, geological map, climatic maps, ये सारे के सारे यहाँ दिए गए हैं अलग अलग एरियाज के। एग्जाम्पल दे दिया गया NCERT में पिक्चर्स के साथ। रिलीफ मैप कैसा दिखता है तो देखिए आप यहाँ पे लैंड स्लोप दिया गया है कि कौन से एरियाज में कैसा स्लोप है, सबसे हाईएस्ट एलिवेशन जो है वो किन एरियाज में है। सिर्फ देख के आप कलर से बता सकते हैं कि ये एरिया में ज्यादा एलिवेशन है, ये थोड़ा सा येलोइश टिंज ज्यादा है, और ग्रीन एरिया जो है वो नीचे की तरफ है, यानी यहाँ अगर कोई नदी होगी तो इधर की तरफ फ्लो कर रही होगी, इजंट it। ये भी अपने आप में बड़ा इंटरेस्टिंग है टोपोग्राफी के साथ। फिर ऐसे रॉक्स एंड मिनरल्स का कलर रिप्रेजेंटेशन के साथ सीधे सीधे दे दिया गया है। ऐसे ही आप देखिए क्लाइमेटिक कंडीशंस का मैप देखिए, तो जैसे जैसे आप देखेंगे यहाँ पे आपको एनुअल रेनफॉल, जितना ज्यादा डीप ब्लू है यानी इधर जा रहे हैं उतना ज्यादा ज्यादा बारिश है, और जितना ज्यादा आप इससे दूर जा रहे हैं इस तरफ उतना कम बारिश है। तो क्लाइमेटिक कंडीशंस का एग्जाम्पल दिया गया है। ऐसे ही आप देखिए यहाँ पे सॉइल्स का एग्जाम्पल दिया गया, अलग अलग कलर अलग अलग सॉइल को रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये सारे हो गए आपके जो फिजिकल मैप्स के एग्जाम्पल हैं। अब आते हैं कल्चरल मैप्स पे। कल्चरल यानी human centred, cultures, cultivation, right. तो कल्चरल मैप्स हमेशा आपको man made, human made features दिखाएगा, जिसमें आपको sex, age, social, religious composition, literacy, growth, all those things, transportation, production, ये जितने भी ह्यूमन फीचर्स हैं, राइट। तो इसको आप ह्यूमन मैप्स कह सकते हैं। तो इसमें पॉलिटिकल मैप्स होंगे, district boundaries, you know, state boundaries, country boundaries, ये सारी बातें। पॉपुलेशन मैप, कहाँ पे पॉपुलेशन का कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है, कहाँ कम है, वो इस तरीके से आप देखते हैं। इसमें डॉट मेथड का बड़ा इस्तेमाल होता है, वन डॉट जो है वो कितना रिप्रेजेंट कर रहा है, कितने पॉपुलेशन को दिखा रहा है, तो इस तरीके से यूज होता है डॉट मेथड। इकोनॉमिक मैप्स में आप ऑब्वियसली बात ही है इकोनॉमी की, तो types of crops, minerals, industries, इनका रिप्रेजेंटेशन होगा किसी एरिया में, राइट। और इसी तरीके से आप देखेंगे ट्रांसपोर्टेशन में, तो आप देखेंगे roads, railway lines, railway stations, airports का रिप्रेजेंटेशन होगा। आप इस तरीके से देख सकते हैं इंडस्ट्रियल मैप्स।
तो बेसिकली इतने वैरायटी के मैप्स हम बनाते हैं cartography में, राइट। और यूज ऑफ मैप्स क्या है, ऑब्वियसली geography वाले, जियोलॉजी वाले, प्लानिंग वाले, इनफैक्ट कोई भी जिसको टूरिज्म भी करना है वो एक बेसिक मैप जरूर ढूंढता है कि अच्छा यहाँ जाएँगे तो कैसे। आजकल गूगल मैप्स आपके फोन में आ गया है तो आसान हो गया है लाइफ। इमेजिन करिए 20 साल पहले वहाँ लोग हाथ में मैप लेके टूरिस्ट चलते थे, टूरिस्ट गाइड्स करते थे। अब डिजिटल हो गया है तो आपको डिजिटल प्लेटफॉर्म पे वही चीज मिल रही है, बट अभी भी यूटिलिटी है मैप्स का, डिस्टेंस के लिए, डायरेक्शन के लिए, एरिया जानने के लिए, है ना, ये सब के लिए मैप्स का जरूरत है। इसीलिए cartography से डिजिटल cartography का जो ये ट्रांसफॉर्मेशन है वो बड़ा इंटरेस्टिंग है। और अब इसको और आसान बना दिया गया है, कॉमन यूसेज के लिए बना दिया गया है। आप अपने गाड़ियों में लेके चलते हैं जीपीएस और उसी से आप सारा रोड ट्रैक करते हैं। <laughs> ऑल्दो कई बार जीपीएस गलत भी दिखा देता है, but the whole point is जितना ज्यादा एक्यूरेसी होगा उतना बेटर आपके लिए होगा। और एक्यूरेसी किस पे होगा आधारित, इन्हीं बेसिक पैरामीटर्स पे। स्केल क्या है, डेटम क्या है, प्रोजेक्शन क्या है। तो आप देखेंगे रिमोट सेंसिंग डेटा को यूज करके ज्योग्राफिक इंफॉर्मेशन सिस्टम बना और उसी से जीपीएस जुड़ा हुआ है। तो RS remote sensing, GIS geographic information system और जीपीएस, ये तीनों इंटीग्रेटेड है, राइट। देखेंगे आप जो भी किया गया है, पहले अलग तरीके से करते थे, जैसे रोटामीटर का इस्तेमाल होता था इंस्ट्रूमेंट का मेजर करने के लिए डिस्टेंस को, राइट। डायरेक्शंस की बात बड़ी इंपॉर्टेंट थी, तो आप देखेंगे कार्डिनल और इंटरमीडिएट डायरेक्शंस की बात थी। ये सब पहले के समय के थे। अब क्या है, इतनी ज्यादा इस पे डिटेलिंग डिजिटल वे में आसानी से हो जा रही है। अब मेजरमेंट ऑफ एरिया देखिए, ये एरिया कैलकुलेशन होता था मैप को लेके एक पर्टिकुलर ट्रेसिंग शीट को यूज करके और उसको पर्टिकुलर वे में आप देखते थे। तो इस पे प्लानिमीट्रिक सर्वेज होते थे, पोलर प्लानिमीटर कहते थे। तो ये सारी चीजें पहले के टाइम पे यूज होता था, यहाँ पे रिप्रेजेंट कर दिया गया है। बट ध्यान रहे ये अब सिर्फ किताबों में है या किसी किसी जगह पे यूनिवर्सिटी में या स्कूल्स में पढ़ाए जाने के लिए है। अब इन सब का इस्तेमाल बंद हो चुका है प्रैक्टिकल पर्पस के लिए, क्योंकि टेक्नोलॉजी एडवांस हो चुका है। लेकिन हाँ, आपको जानना जरूर चाहिए कि ये क्या होता है और कैसे इस्तेमाल करते थे पहले, क्यों इस्तेमाल करते थे, ये सारी बातें इसमें कही गई है। और उसके बाद एक्सरसाइज दिया गया है इस चैप्टर में। तो मैं आशा करता हूँ कि ये जो basics to introduction of maps है ये आपको समझ आया होगा। और आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर ज़रूर करिए। सब्सक्राइब नहीं किया तो please do subscribe to our channel. और मिलते हैं अगले वीडियो में। अगला चैप्टर हम पढ़ने वाले हैं जो कि स्केल पे होगा, फिर प्रोजेक्शन पे होगा और भी सारी चीज़ें जैसे जैसे ये दिया गया है NCERT में cartography, one after the other we are going to complete it. So all the best wishes, enjoy करिए, टेक केयर।